नमस्कार। B A part first, Indian music, paper two, निम्नलिखित वाद्यों के अध्ययन में आज सबसे पहले हम बात कर रहे हैं तानपुरे के बारे में। भारतीय संगीत में स्वर देने के लिए तानपुरा वाद्य प्रमुख वाद्य माना जाता है। गायकों के लिए तानपुरा एक महत्वपूर्ण वाद्य है। ये महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि जब हम शास्त्रीय संगीत गाते हैं तो तानपुरे के स्वरों के बजने से ही हम गा सकते हैं। ये महत्वपूर्ण वाद्य है, इसमें किसी गाने की सरगम नहीं मिलती, अपितु गायन के साथ संगति इस हेतु इसका प्रयोग किया जाता है। तानपुरे में हमें कोई सरगम नहीं मिलती है, सिर्फ दो या तीन स्वर होते हैं जिनकी संग इसका हम सिर्फ गायन के साथ संगति के लिए प्रयोग किया जाता है। गायक अपने गले के अनुसार स्वर ले सकते हैं। इसमें तानपुरे की संगति से गायक को मुख्य षड्ज व पंचम आधार स्वरों की झनकार मिलती रहती है, जिससे वह बेसुरा नहीं होता। तानपुरा जो हमारा होता है उसमें वह षड्ज और राग के अनुसार पंचम या मध्यम में मिलाया जाता है और ये आधार स्वर हैं संगीत के, इनकी ध्वनि हमें मिलती रहती है। उस वजह से गायक जो होता है वह बेसुरा नहीं होता है। उत्तर तथा दक्षिण दोनों संगीत पद्धतियों में तानपुरे का गायन वादन और नृत्य के साथ स्वर देने के लिए किया जाता है। वर्तमान समय में तानपुरा छोटे व बड़े आकार की दृष्टि से दो प्रकार का होता है, जिसे महिलाओं का तानपुरा और पुरुषों का तानपुरा कहते हैं। जो महिलाओं का तानपुरा होता है उसके तुम्बे का आकार थोड़ा छोटा होता है और वह छोटे आकार का होता है, जबकि पुरुषों का जो तानपुरा होता है वह थोड़ा बड़ा होता है और उसमें अधिक ऊंचे सप्तक वाले तार होते हैं। इनमें तारों का भी अंतर होता है, क्योंकि पुरुष और महिला के गले के धर्मानुसार इसे अलग अलग स्वरों में मिलाया जाता है। अब हम बात करेंगे तानपुरे के अंग की। तानपुरे के निम्न अंग होते हैं। सबसे पहले आता है तुम्बा, दूसरा है खुड़च या ब्रिज, तीसरा है तबली, उसके बाद आता है लंगोट अथवा कील, पांचवा आता है हमारा डांड, छठा आता है अटी या तार गहन, सातवां है खूटियाँ, आठवां है गुलू और नवा है मोती। अब यह किस तरीके से है ये हम आपको बता रहे हैं इसका वर्णन। जो हमारा तानपुरा होता है इसमें सबसे पहले होता है तूंबा। तानपुरे का आधार जो होता है वह लौकी या कद्दू का सूखा हुआ खोल होता है, जो अंदर से बिल्कुल खोखना, खोखला होता है। इसके अंदर ध्वनि गुंजित होती है। इस चित्र में आप देख रहे होंगे पीछे की तरफ एक गोल आकार का है, यह तूंबा कहलाता है। दूसरा होता है तबली। तूंबे को ढकने के लिए पतली लकड़ी का ढक्कन तबली कहलाता है। सामने की तरफ आपको दिख रहा होगा गोल तूंबे को जिस लकड़ी से ढक दिया जाता है उसे तबली कहते हैं। इसके आगे आता है हमारा घुड़च या ब्रिज। तूंबे व तबली पर स्थित हड्डी से निर्मित एक छोटी चौकी सी होती है। ये हाथी दांत के उससे बनी होती है। इसे ब्रिज या घुड़च कहा जाता है। इस पर तार रखे जाते हैं। लंगोट अथवा अथवा कील। तूंबे के पैंदे में यानी कि तूंबे के सबसे लास्ट में जो होता है वहाँ एक कील लगी हुई होती है जिसे कि लंगोट कहा कहा जाता है। कभी-कभी लकड़ी की एक पट्टी लगाकर भी उसमें छेद कर दिए जाते हैं जिनसे तारों को सिरे को बांधा जाता है, उसे भी हम लंगोट कहते हैं। इसके बाद आता है डांड। लकड़ी की लंबी पोली डंडी जिस पर एक पतली तख्ती लगी होती है और इसके ऊपर से तानपुरे के चार ब्रिज, चार जो तार होते हैं वह ब्रिज पर से होते हुए ऊपर खूंटियों तक जाते हैं।
आपको चित्र में दिख रहा होगा, ये जो लंबी सी डंडी है जिसे ऊपर से ढका गया है, यह कहलाती है डांड। इसके बाद आता है अटी अथवा तारगहन। ऊपर आपको दिख रहा होगा दो सफ़ेद छोटी पट्टियाँ होगी। एक पट्टी जो होती है उसमें उस पर तो तार रखे जाते हैं और दूसरी पट्टी जो होती है उसके अंदर छिद्र होते हैं जिसमें से तार पिरोए जाते हैं। पहली जो पट्टी होती है जिस पे तार हम रखते हैं, अर्थात जिस पर से तार ऊपर होकर खूंटियों तक जाते हैं, पहली पट्टी तो कहलाती है अटी और दूसरी जो पट्टी होती है जिसमें कि तार पिरोए जाते हैं उसे पिरोकर खूंटियों तक जाते हैं, उसे हम तारदान या तारगहन कहते हैं। नेक्स्ट हमारा है खूंटियाँ। आपको सबसे ऊपर दिख रहा होगा चार खूंटियाँ बनी हुई है चित्र में। तानपुरे का, तानपुरे के जो अटी और तारगहन से होते हुए जो तार है, चार तार तानपुरे के, ये ऊपर जाकर चार खूंटियों से बंधते हैं और उससे कसे जाते हैं खूंटियों के द्वारा। इनको घुमाने से और कसने से तारों को ढीला और कसा जाता है, जिस उससे स्वर मिलाया जाता है। अब नेक्स्ट हमारा आता है गुलू, तूम्बा और डांड जहाँ जुड़ते हैं। आपको दिख रहा है ये चित्र में जो गोल है और जहाँ से तुम डांड स्टार्ट हो रही है, ये लंबी लकड़ी, वह स्थान गुलू कहलाता है। एक पतली सी खपच्ची यहाँ लगी रहती है जिससे कि तूम्बा और डांड को जोड़ा जाता है, वह गुलू कहलाता है। इसके बाद हम हमारा नेक्स्ट पॉइंट है मोती। घुड़च और कील के बीच में जो आपको दिख रहा है नीचे, नीचे की तरफ घुड़च और कील के बीच में, यानी कि जो हमारी जिस अपन ने वाइट जो पट्टी थी घुड़च की, वहाँ उससे नीचे की तरफ चार मोती लगे होते हैं और इनको इनमें से पिरोए जा लंगोट में तार बांधे जाते हैं। फिर मोती में से तार पिरोकर ब्रिज पर से होते हुए ऊपर अटी, अटी और तार गहन डांड से होते हुए अटी तार गहन पे जाके खूंटियों पर कसे जाते हैं।
तो ये जो मोती जो हैं, जो पिरोए जाते हैं, तो स्वरों को जो सूक्ष्मतम हमारा सही करना होता है, यानी कि हम खूंटियों के द्वारा तार तो हम ऊंचे नीचे यानी कि स्वरों को ऊपर नीचे हम कर पाते हैं, पर अगर सूक्ष्म कुछ हमारे श्रुति का कुछ अंतर रह जाता है तो उसे जो हमें परिवर्तन करना है तो वह इन मनका या मोती के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा तार। तार तार जो हमारा है, आपको दिख रहा है, तानपुरे में चार या पांच तारों का प्रयोग होता है, जो नीचे लंगोट से प्रारंभ होकर ब्रिज मनके में डल के ब्रिज से होते हुए डांड के ऊपर से जाकर अटी तार गहन से होते हुए खूंटियों तक जाते हैं और खूंटियों पर कसे जाते हैं। जो तारों में जो अंतिम तार होता है, यानी कि चौथा तार, वह खरज का तार कहलाता है, जो कि पीतल से बना हुआ होता है। जो चौथा तार होता है वह पीतल से बना हुआ होता है। इसे पंचम या मंद्र सा में मिलाया जाता है। तानपुरे के जो मध्य के जो दो तार होते हैं वह जोड़े के तार कहलाते हैं। इन्हें तार षड्ज में मिलाया जाता है। इन दोनों तारों की आकृतियाँ और अगर इनमें कुछ अंतर होता है, दोनों तार तारों में कुछ भी अंतर होता है तो ये एक स्वर में नहीं मिलते हैं। ये दोनों तार स्टील के बने हुए होते, होते हैं। तानपुरे का जो प्रथम तार है वह भी स्टील का होता है। इसे भी इसे हम राग में प्रयुक्त स्वरों के आधार पर मध्यम, पंचम या निषाद में मिलाते हैं। यानी कि अगर किसी राग, कोई राग हमारी पंचम की है तो स्वर के लिए पंचम में मिलाया जाता है। अगर मध्यम की है तो मध्यम में मिला मिलाया जाता है। कुछ रागें ऐसी हैं जिनमें कि तानपुरे का पहला तार निषाद में मिलाया जाता है।
हम आपको चारों तारों के बारे में एक बार वापस बता रहे हैं। सबसे जो लास्ट का तार होता है वह खरज का तार कहलाता है। वह पीतल का बना हुआ होता है। बीच के जो दो तार हैं वह स्टील के बने हुए होते हैं और जोड़ी के तार कहलाते हैं। इसे हम तार सप्तक के सा में मिलाते हैं। प्रथम तार जो होता है हमारा, पहला तार तानपुरे का, वह भी स्टील का होता है और वह राग में प्रयुक्त होने वाले स्वर में मिलाया जाता है। अगर पंचम की राग है तो पंचम में, मध्यम की राग है तो मध्यम में, और कुछ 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 रागे हैं जिनमें कि यह निषाद में मिलाया जाता है। अब हम बात करेंगे, यह तो हो गए तानपुरे के जो अलग-अलग अंग हैं उनका वर्णन हमने किया है। अब हम जवारी के बारे में बात करते हैं। तानपुरे की जो जवारी होती है वह अन्य वाद्यों से भिन्न होती है। जो हमारा घुड़च है, जो तुम्बे के ऊपर जो एक ब्रिज के समान लगा हुआ होता है, सफ़ेद जो पट्टी होती है लगी हुई होती है, उसके बीच में धागे पिरोए हुए होते हैं। जो चार तार घुड़च पे से जाते हैं, हर एक तार के मध्य एक धागा लगा हुआ होता है, जिससे तानपुरे में स्वर में झंकार उत्पन्न होती है। इसे झंकार करने के लिए जो धागा होता है उसे ऊपर नीचे खसकाया जाता है, यानी कि जब हमारे स्वर हैं वह प्रॉपर मिल जाते हैं तानपुरे के, उसके बाद जवारी करने के लिए यानी कि उसमें झंकार प्रयुक्त करने के लिए जो हमारे धागे हैं जो कि घुड़च के ऊपर और तार के बीच में लगे हुए हैं, उनसे थोड़ा हिलाकर स्वर में झंकार पैदा की जाती है। एक अच्छे तानपुरे की विशेषताएँ अच्छी जवारी में भी होनी चाहिए। जब जवारी अच्छी होती है तो तानपुरे का स्वर अच्छा होता है और अगर तानपुरे का स्वर बिल्कुल एक्यूरेट रहता है तो जो गायक है वह अच्छे से गा सकता है। तानपुरे को, तानपुरे की बैठक भी है हमारे आगे हम बता रहे हैं आपको। हमने आपको तानपुरा क्या है वह बताया, तानपुरे के अंग उनका वर्णन भी बताया, तानपुरे में जवारी किस तरह से मिलाई जाती है वह भी हमने बता दिया। अब तानपुरे की जो बैठक है वह भी हम आपको बता रहे हैं। जो पहली बैठक है, कुछ लोग तो इसे आड़ा रखकर अपनी गोद में रखकर बजाते हैं और जो दूसरी बैठक है इसके लिए एक पैर मोड़कर एक पैर ज़मीन पर रखकर बैठना चाहिए। अपने सामने पैरों के बीच तानपुरे का तुम्बा रखकर खड़ा करना चाहिए। बाएँ हाथ से तुम्बे को संभाले रखना चाहिए और दाहिने हाथ से तानपुरे के तारों को छेड़ना चाहिए। तानपुरे में पहला तार तर्जनी अंगुली से, यानी कि जो हमारी सेकंड फिंगर है उससे, और शी जो बाकी तीन तार हैं उसे मध्यमा यानी कि पहली उंगली से छेड़ना चाहिए। चारों तारों को छेड़ने में निरंतरता बनी रहनी चाहिए, यानी कि जो है टाइमिंग इनका, ताल को, तानपुरे के जो स्वर हम बजा रहे हैं तानपुरे के तारों द्वारा, वह टाइमिंग बिल्कुल बराबर रहना चाहिए, जिससे कि हर तार में निरंतरता बनी रहे और स्वर नहीं टूटे। तारों को हल्के से छेड़ना चाहिए, किसी भी तार को खींचकर या जोर लगाकर नहीं बजाना चाहिए। अगर हम जोर लगाकर बजाएँगे तो स्वर उतर जाता है और श्रुतियों में अंतर आ जाता है। स्वर संवाद की दृष्टि से तानपुरा सबसे श्रेष्ठ वाद्य है। इस तानपुरे से जो शास्त्रीय गायक अपना अभ्यास करता है उसके स्वर बहुत मजबूत हो जाते हैं, क्योंकि जो तानपुरा है वो गायक को स्वर से श्रुतियों को समझना एवं जो उसमें जब हम तानपुरे बज रहे हैं तो उसमें स्वयंभू यानी कि जो स्वर उसके साथ साथ भी बज रहे हैं उन्हें भी समझने में सहायता मिलती है। इसलिए शास्त्रीय गायन में जो अभ्यास है हमारा वह तानपुरे के द्वारा ही करना चाहिए। तानपुरे के बारे में हमने आपको अच्छी तरह से सब कुछ बताया है। अगर फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट भेज सकते हैं और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।